YouTube videos की परफेक्ट लेंथ यानी ड्यूरेशन क्या होनी चाहिए, ये हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। ऐसी ड्यूरेशन जिससे हमें अच्छा वॉच टाइम मिले और हमारी ऑडियंस बोर भी ना हो, तो वो क्या होनी चाहिए, चलिए फिर देखते हैं। Hello everyone, I Harmeet welcome you all on WsCube Tech channel. So आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि YouTube videos की परफेक्ट लेंथ क्या होनी चाहिए। देखिए, अगर एक आंसर दूं मैं आपको इस चीज़ का, तो YouTube videos की क्या परफेक्ट लेंथ होनी चाहिए, क्या परफेक्ट ड्यूरेशन होनी चाहिए, ये हम नहीं बोल सकते कि क्योंकि हर किसी का नीश अलग है, हर किसी का वीडियो का स्टाइल अलग होता है, किसी की ऑडियंस जो है वो बहुत ज़्यादा देर भी एक वीडियो को देख पाती है, किसी में ऑडियंस रिटेंशन कम होता है। तो ऐसे में मैं आपको सिर्फ एक आंसर नहीं दे पाऊंगी कि ये ड्यूरेशन आप रख लीजिए, परफेक्ट है, इसको इतने ही टाइम की आप वीडियोस बनाइए। तो इसीलिए मैंने क्या किया है, मैं आपको डिफरेंट डिफरेंट नीश के जो ड्यूरेशन है, ऑप्टिमम ड्यूरेशन है, और हमारे एक्सपीरियंस से, WsCube Tech के एक्सपीरियंस से जो हमने देखा है, समझा है, और हमारे क्लाइंट्स के साथ भी जो हमने एक्सपेरिमेंट्स किए हैं, काम किया है, उसके बेसिस पर मैं आपको ये चीज़ बता रही हूँ। ठीक है जी। तो यहाँ पर हर एक नीश मैंने ऑलमोस्ट सारे नीश कवर करने की कोशिश की है। आप एक बार अपना जो नीश है वहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि आपका नीश क्या है, तो मैं आपको वहीं पर ही रिप्लाई दे दूंगी कि क्या आपका नीश में क्या परफेक्ट ड्यूरेशन होना चाहिए। ठीक है जी, वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो सबसे पहले बात करते हैं कि अगर आपकी है टेक रिलेटेड वीडियोस, जैसे बेसिकली टेक्नोलॉजी आईटी से रिलेटेड कोई आपका टॉपिक है, या फिर कोई शॉर्ट टॉपिक्स हैं। शॉर्ट टॉपिक्स से मेरा मतलब है किसी आप रिसर्च की बात कर रहे हैं, किसी टॉपिक पर रिसर्च कर रहे हैं, किसी पर्टिकुलर न्यूज़ के बारे में आप बता रहे हैं, तो ऐसी वीडियोज़ की जो ऑप्टिमम लेंथ होनी चाहिए वो होनी चाहिए लेस देन टेन मिनट्स। क्योंकि मैं आपको साइकोलॉजिकली बता रही हूँ कि ये सारी जो चीज़ें हैं ना, एक पर्सन देख सकता है, लेकिन टेन मिनट्स में उसे सम अप चाहिए। ये ऐसा नहीं है वीडियो कि इसमें एक पर्सन है वो देख रहा है और उसे अच्छा लग रहा है इसलिए वो Unboxing देख रहा है, नहीं, उसे उस प्रोडक्ट के फीचर जानने हैं, उससे उस टॉपिक के बारे में और जानकारी चाहिए। और ऑप्टिमम अगर मैं बताऊँ तो दस मिनट के अंदर आप अपना टॉपिक सम अप कर दें, अपनी Unboxing सम अप कर दें, जो भी आप टॉपिक पढ़ा रहे हैं वो आप सम अप कर दें, तो आपकी वीडियोज़ पर ऑडियंस रिटेंशन काफ़ी अच्छा रहेगा। ऑलराइट जी। उसके अलावा एजुकेशन की बात करूं तो देखो, एजुकेशन में क्या होता है कि एक कई तरह के स्टूडेंट्स होते हैं। एक स्टूडेंट होता है कि जो कि जब उसका स्कूल शुरू होता है, उसका सिलेबस जैसे ही आउट होता है वो पढ़ना शुरू कर देता है, और एक होते हैं कुछ या तो एग्ज़ाम से एक महीने पहले या एक वीक पहले या फिर एक रात पहले पढ़ते हैं। तो इसीलिए एजुकेशन से रिलेटेड अगर आप कोई वीडियोस बना रहे हैं, चाहे मैं बात करूं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की, चाहे मैं बात करूं स्कूल एजुकेशन की या कॉलेज एजुकेशन की, तो ऐसे में आपकी जो वीडियो है वो आप सिक्सटी मिनट्स तक भी लेकर जा सकते हो। आप कंप्लीट चैप्टर, कंप्लीट कोर्स इस तरह की वीडियोस निकाल सकते हो। तो 60 मिनट्स के आसपास अगर आप अपनी वीडियोस रखते हो, लाइक 45 मिनट्स से 60 मिनट्स तक की, तो काफ़ी अच्छी रैंकिंग आपको मिलती है, काफ़ी अच्छी वीडियोस आपकी चलती हैं। ये मैं आपको सारी जो चीज़ें हैं ना, ये एक्सपेरिमेंट्स के थ्रू, एक्सपीरियंस के थ्रू ही आपको बता रही हूँ, ठीक है जी। तो एजुकेशन अगर आपका नीश है तो आप उसमें 60 के आसपास की वीडियो बना सकते हो, 60 मिनट्स के। 60 मिनट से ज़्यादा मत जाइए, मतलब वन आवर से ज़्यादा जाएंगे तो काफ़ी लेंदी भी लगेगा और थोड़ा सा वीडियो जैसे ही आवर में चली गई तो वीडियो में बेसिकली क्या होगा कि हमारा जो पर्टिकुलर एक जो ऑडियंस है उसके माइंडसेट पर ही आ जाएगा कि इतनी बड़ी वीडियो है, हम पता नहीं देख पाएंगे नहीं तक नहीं देख पाएंगे, काफ़ी लेंदी हो जाएगी। बहुत सारे चैप्टर्स होते हैं, बहुत वाई बहुत वास्ट सिलेबस होता है। और उसके अलावा अगर आप बहुत छोटी छोटी वीडियोस बनाओगे तो ऐसे में देखिए आपको कुछ कीवर्ड का एडवांटेज नहीं मिलेगा, क्योंकि जैसे अब टेक्निकल में मैंने बताया दस मिनट की कम की वीडियो बनाई है तो जिससे ऑडियंस आपकी बाकी भी वीडियो देखेगी। लेकिन जब हम एजुकेशन की बात करते हैं तो वहाँ पर हमें कीवर्ड का बेनिफिट नहीं मिलेगा, क्योंकि एक पर्सन यही टाइप करेगा chapter one of this class, chapter two of this class, तो मेक श्योर कि आप वो एक चैप्टर पूरी उसमें कवर कर दें। ऑलराइट जी। उसके अलावा Food Recipes की बात करते हैं तो देखिए Food Recipes, Food Recipes मैं तब सर्च करूंगी जब मुझे जस्ट खाना बनाना है, जस्ट एक ऑडियंस के माइंडसेट से देखिए, या तो मुझे खाना बनाना है या फिर मुझे कुछ सीखना है। तो अगेन कहीं ना कहीं एक हमारा ये टेक्निकल पार्ट आ गया। और अगर मुझे खाना बनाना है और मैं रेडी हूँ और मुझे चाहिए रेसिपीज़, तो देखिए मैं तो यही करती हूँ जो सबसे जल्दी से बन जाए। तो ऐसे में Food Recipes अगर आप बना रहे हैं, ये आपका नीश है, तो यहाँ पर आप 10 मिनट से कम तक की ही वीडियो रखिए। जितना शॉर्ट में बता सकते हैं उतना शॉर्ट में बताइए, ठीक है, डिटेल में बताइए, लेकिन 10 मिनट से कम में ख़त्म हो जानी चाहिए आपकी वीडियो, ठीक है जी। उसके साथ में Beauty, Fashion, Fitness, इस तरह का अगर आपका कोई नीश है तो आपको अगेन आपका जो नीश है वो 10 मिनट से कम में ही होना चाहिए। चाहे आप किसी मेकअप का रिव्यू दे रहे हैं, किसी Fashion से रिलेटेड एक्सरसाइज बता रहे हैं, कोई किसी डाइट के बारे में बता रहे हैं, राइट। सो ऐसे केस में आपको 10 मिनट से कम ही आपको वीडियो रखना चाहिए, तभी आपका ऑडियंस रिटेंशन बढ़ेगा। उसके अलावा अगर आपके Vlogs हैं, ठीक है, अब Vlogs दो तरीके होते हैं। पहला होता है कि एक ऐसे पर्सन का व्लॉग जिसकी लाइफ बड़ी अच्छी लगती है आपको, यानी बहुत ही लेविश लाइफस्टाइल है। और दूसरे तरीके का हमारा व्लॉग होता है बेसिकली जो हमें कुछ सिखा रहे हैं, कोई एक्सपेरिमेंट करके दिखा रहे हैं, या फिर ट्रैवल व्लॉग हो गया जहाँ पर आप कुछ एक्सपीरियंस कर रहे हैं, ठीक है। दो तरीके के व्लॉग हैं, दोनों ही Vlogs में मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप टेन टू ट्वेंटी मिनट्स के बीच में अपनी वीडियो को रखिए, क्योंकि टेन मिनट्स अगर आपने कम रखा तो इतने में एक पर्सन जो है जुड़ नहीं पाता, क्योंकि मेन Vlogs में क्या होता है कि हम इंटरेक्ट करें हमारी ऑडियंस से, ऑडियंस इंटरेक्शन बढ़े, ऑडियंस आपसे फेमिलियर हो। और बहुत ज़्यादा अगर आपका बड़ा वीडियो हो जाता है तो ऐसे में आपको कहीं ना कहीं ये चीज़ का डिसएडवांटेज रहेगा कि ऑडियंस बोर हो रही है। तो ऑडियंस बोर हुई, एक वीडियो पे बोर हुई तो वो आपको दूसरा वीडियो भी नहीं देखेगी Vlogs के केस में। क्योंकि देखिए एजुकेशन में तो क्या है, उस पर्सन की नीड है, उस पर्सन की रिक्वायरमेंट है कि वो आपसे कुछ सीखना चाहता है, लेकिन Vlogs में ऐसा कुछ नहीं होता। Vlogs are completely entertainment. तो ten to twenty minute, twenty minutes के आसपास जो अगर आप अपनी वीडियो रखते हो, पंद्रह मिनट, सत्रह मिनट, सोलह मिनट, तो परफेक्ट रहेगा Vlogs के लिए। ओके जी। उसके अलावा अगर आपका कोई music related, covers related, poetry related, entertainment related अगर वीडियो है, सो मेक श्योर आप उसे पाँच मिनट से कम रखिए। तो इसीलिए आपने देखा होगा कोई भी नया सॉन्ग आता है, Music आता है, तो वो रहता है हमारा तीन या चार या पाँच मिनट के आसपास रहता है। तो अगर आपका कोई ऐसा Entertainment वाला स्पेसिफिक Entertainment है तो आप उसको पाँच मिनट से कम रखिए।
कोई मूवी बना रहे हैं, शॉर्ट फिल्म बना रहे हैं, तो शॉर्ट फिल्म भी हमारी जो होती है वो टेन मिनट से कम ही आप रखिए। ओके जी, so less than five minutes आपके म्यूजिक एंटरटेनमेंट वाला पार्ट जाएगा। ऑल राइट, चलिए उसके अलावा अगर आपका कोई ऐसा नीश है जहां पर आप किसी बुक का, किसी मूवी का, किसी गेम्स का रिव्यू दे रहे हो, तो रिव्यू भी आपको शॉर्ट में ही सम अप करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है एक मूवी चला के आप बैठ गए और आपने बोला कि मैं पूरा इसको शुरू से लेकर एंड तक रिव्यू दूंगा। इवन जो लोग आप मूवी रिव्यू देते हैं, टॉप के चैनल्स आप देख लो, वो भी अपनी वीडियो को काफ़ी शॉर्ट ही रखते हैं और शॉर्ट में ही वो बता देते हैं कि हमने मूवी देखी थी, उसमें ये सीन बहुत अच्छा लगा था, तो जो जो आपको अच्छे अच्छे सीन लगे वो आप बता दीजिए। बुक का रिव्यू दे रहे हैं तो उसको टेन मिनट्स से कम में ही ख़त्म कर दीजिए। ऑलराइट जी, तो यहाँ पर मैंने आपको बताया कुछ इंपॉर्टेंट नीश और उनके ऑप्टिमम लेंथ यानी परफेक्ट लेंथ जो वीडियोस के लिए आपको काम करेंगी। अगेन मैं यही कहूँगी कोई भी परफेक्ट लेंथ नहीं है अगर आपका कंटेंट बेस्ट है, ठीक है। WsCube Tech में हम दोनों ही तरह के एक्सपेरिमेंट करते हैं, बड़ी वीडियोस भी हम बनाते हैं और हम स्मॉल वीडियोस भी बनाते हैं, और दोनों ही ऑडियंस पर डिपेंड करता है कि ऑडियंस उसको कहाँ ले जाना चाहती है। तो अगर आप अपनी ऑडियंस को बेस्ट कंटेंट देते हैं, क्वालिटी कंटेंट देते हैं, कुछ वैल्यू देते हैं, तो डेफिनेटली ऑडियंस रिटेन करेगी। और मुझे कमेंट सेक्शन में आप बताइए कि आपका नीश क्या है, तो मैं आपको बताऊंगी कमेंट्स में ही कि क्या आपका परफेक्ट लेंथ होनी चाहिए, मतलब मुझे क्या लगता है, सही क्या लगता है। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लो जिससे इस तरह के इंपॉर्टेंट वीडियोस आपसे मिस ना हो। Thank you so much.